बच्चो नमस्कार गनित की कक्षा में आपका स्वागत हैं। बच्चो आज हम गनित की कक्षा में कक्षा पाचवी का अध्याय 18 परिमाप पढ़ेंगे और उस पे अपनी कुछ आवधारनाये इसपष्ट करेंगे। बच्चो आपने कक्षा चौथी में भी परिमाप पढ़ाऊगा। उसमें कुछ आवधारनाये आपने इसपष्ट की थी। जैसे परिमाप क्या होता है तो किसी भी आकरिती के चारो ओर की लंबाई को उसका परिमाप कहते हैं। आईए बच्चो आज हम इसी के आगे कुछ गतिविदी करके देखते हैं। आज हम पहले समझते हैं कि बंदाकरिती और खुली आकरिती क्या होती है। तो बच्चो आपको यहाँ पे कुछ आकरिती दिखाई दे रही है। इसमें हमको पता लगाना है कि कौन सी आकरिती खुली आकरिती कहलाएगी और कौन सी आकरिती बंदाकरिती कहलाएगी। तो बच्चो इसकी जांच करने के लिए एक बड़ा ही सरल तरीका है। आपको आकरिती में किसी भी एक बिंदू का चैन करना है और उंगली को उस आकरिती की भुजा के अनुसार आगे बढ़ाते जाना है। आप पूरी आकरिती में अपनी उंगली को चलाते हुए जाईए। यदि आपकी उंगली अपनी प्रारंभी कवस्था में आ जाती है अर्थात जहां से आपने सुरुवात किया था आपकी उंगली यदि वहीं आ जाती है तो वह आकरिती बंदाकरिती कहलाएगी। और अगर नहीं आती है, तो वो खुली आकृती कहलाएगी, जैसा हम पहली आकृती में करके देखते हैं, तो बच्चो हमने प्रारंब में देखे, उपर उंगली रखी, अब हम चलाते हुए जा रहे हैं, इस तरीके से, अब हम देख रहे हैं कि जब हमने अंत किया, तो हमारी जो उंगली थी, वो जहां से हमने प्रारंब किया, वहीं पे आ गई, तो आकृती जो पहली थी, वो कौन से आकृती होगी बच्चो, बंद आकृती होगी, उसी प्रकार हम दूसरी आकृती में देखते हैं, तो बच्चो हमने उपर में उंगली रखी, और आकृती क अनुसार उंगली को चलाते हुए जा रहे हैं आप देखो बच्चो हमारी उंगली लाश्ट में कहां पे आगई बच्चो नीचे हम अपनी प्रारंबिक बिंदू पे पहुंच नहीं पाए तो यह आकृती क्या कहलाएगी बच्चो खुली आकृती कहलाएगी इसी प्रकार ब आप उंगली रख रख के देखिए कि कौन सी आकृती खुली आकृती है और कौन सी आकृती बंद आकृती है बच्चो इसमें आप उंगली के स्थान पे पैंसिल रख के भी आप देख सकते हैं कि आप उस पे पैंसिल जलाके भी देख लीजिए वह अगर अपनी प्रारंब अभीकवस्था में आ गई तो बंद आकृती और अगर नहीं आ पाई तो खुली आकृती आप करके देखे बच्चों आपको पाठी पुस्तक में बहुत सारे चित्र दिये गए हैं अब बच्चों हम देखते हैं कि ये जो बंद आकृती और खुली आकृती हमने समझा यह परिमाप में क्या काम आती है तो बच्चों आप ये धियान रखेगा कि हम सिर्फ बंद आकृती का ही परिमाप ग्यात कर सकते हैं हम खुली आकृती का परिमाप ग्यात नहीं कर सकते इसलिए हमने ये जाना कि कौन आकृती खुली है और कौन आकृती बंद तो अब हम बच्चों जो भी गतिविधी करेंगे उसमें हम कौन सी आकृती का उपयोग करेंगे बंद आकृती का तो आईए बच्चो हम समझते हैं परिमाप को तो बच्चो हमने परिमाप की परिभासा चौथी क्लास में भी देखी थी आईए अब इसमें हम एक और सब्द जोड़ दे रहे हैं बंद आकरिती चुकि हम सिर्फ बंद आकरिती का ही परिमाप ग्याद कर सकते हैं तो अब हम कह सकते हैं कि किसी भी बंद आकृती के चारो और की कुल लंबाई को परिमाप कहते हैं यहाँ पे देखो बच्चो नीचे आपको एक चित्र भी दिया गया है हम अभ्यास के रूप में आईए इसका परिमाप ज्याद करके देखते हैं तो बच्चो यहाँ पे आपको जो आकृती दी गई है उसमें देखिए उसकी लंबाई दी गई है जैसे उपर की लंबाई 4 सेंटिमीटर उसके बाजू की लंबाई 2 सेंटिमीटर नीचे की लंबाई 4 सेंटिमीटर और उसके बाजू की लंबाई 2 सेंटिमीटर बच्चो आपने एक बात ध्यान दिया होगा कि यहाँ पे सेमी लिखा है परंतु मैं क्या पढ़ रहा हूं बच्चो सेंटीमीटर क्योंकि हमें छोटे रूप में लिखने के लिए हम सेंटीमीटर को ही सेमी लिख देते हैं परन्तु हमें पढ़ते समय उसे सेंटीमीटर ही पढ़ना है तो अब बच्चो हमें इस आकृती का क्या निकालना है परिमाप तो देखिए हमने परिभासा में ही बोला था कि उसकी चारो तरप की लंबाई का योग तो देखे बच्चो हमने परिमाप में उसकी चारो भुजा की लंबाई को जोड दिया 4 cm धन 2 cm धन 4 cm धन 2 cm तो सभी को जोड देंगे तो कितना आएगा बच्चो 12 cm तो हम कह सकते हैं कि जो आकृती यहां दी गई है उसका परिमाप 12 cm है बच्चो इसी तरीके से हम एक और अभ्यास करके देखते हैं तो बच्चो यहां पर आपको एक नई आकृती दिखाई दे रही है जिसमें कितनी भुजा हैं बच्चो? तीन भुजा अर्थात यहत्री भुजा है अब बच्चो इन तीनो भुजाओं की लंबाई भी आपको दी गई है कितना दी गई है बच्चो? तीन सेंटिमीटर, तीन सेंटिमीटर और तीन सेंटिमीटर तो बच्चो हमने पढ़ा था कि ऐसा त्रिभुज जिसके तीनो भुजाओं की लंबाई एक समान हो उसे हम क्या कहते हैं बच्चो? संबाहु त्रिभुज तो यहाँ पे हमको एक संबाहु त्रिभुज दिया गया है और इसका परिमाप हमें निकालना है तो परिमाप अर्थात सभी भुजाओं के लंबाईयों का योग तो देखो बच्चो नीचे हमने परिमाप बराबर सभी भुजाओं की जो लंबाई दी गई थी उनका योग कर दिया तीन सेंटिमीटर धन तीन सेंटिमीटर धन तीन सेंटिमीटर तो कुल कितने हो जाएंगे बच्चो, 9 cm अर्थास इस संभाहू त्रिभूज का परिमाब 9 cm होगा बच्चो इसी प्रकार हमको एक और आकरिती दिग गई बच्चो आपने इसे पहचाना, तो देखो बच्चो इसमें 4 भुजा हैं और 4ों की लंबाई 0,5 cm है तो ये क्या होगा बच्चो, वर्ग होगा, क्योंकि वर्ग की सभी भुजाएं बराबर होती है तो आएए बच्चो, आप इस वर्ग का भी परिमाब निकाल लेते हैं तो सारी भुजाओं की लंबाईयों को आप जोड़ दीजे देखें हमने नीचे में जोड़ दिया 0,5 cm, धन 0,5 cm, धन 0,5 cm, धन 0,5 cm तो कितना जाएगा बच्चो, योग करके देखिए 10 cm तो यहाँ परिमाब कितना आगया बच्चो, 10 cm इसी प्रकार बच्चो और भी आकरिती आपको दिखाई दे रही हैं इन सभी की परिमाब आप निकाल के देखिए जैसे यहाँ पर दो आकरिती देख रही है इसमें एक में 4 भुजा है और एक में 6 भुजा है आप इन सभी भुजाओं की लंबाई को योग कर लिजे जो भी आएगा वह उसका परिमाप हो बच्चो यह आकरिती आपके पाठिपुस्तक में दी गई है आप वहाँ जाके अभ्यास कर सकते हैं अब बच्चो हम आगे बढ़ते हैं और विशेश आकरितीयों का परिमाप ग्याद करके देखते हैं इसमें बच्चो सबसे पहले हमने त्रिभुज का परिमाप ग्याद किया है तो बच्चो यहाँ पे आपको एक त्रिभुज दिखाई दे रहा है जिसमे उनकी तीनों भुझाओं की लंबाई दी गई है 4 cm, 3 cm और 4 cm अब इसका परिमाफ हमको निकालना है तो बच्चों हमें पता ही है परिमाफ अर्थाद सभी भुझाओं के लंबाईों का योग जो तीनों भुझाओं की लंबाई दी गई है उसे आप जोड़ दीजे, 4 cm, धन 3 cm, धन 4 cm, कितना हो जाएगा बच्चो, 11 cm, तो इस त्रिभुज का परिमाप 11 cm होगा, अब बच्चो, आपको अभ्यास के लिए यहाँ पे दो और त्रिभुज दिखाई दे रहे हैं, इनका जो बुजाओं की लंबाई है, वो भी देखिए आपको दिखाई दे रहे होगी, तो आपको इनका परिमाप ग्याद करना है, तो बच्चो, आप देखी रहोंगे, हमने नीचे दोनों त्रिभुजो का परिमाप ग्याद किया है, दोनों त्रिभुजो के लंबाईयां दी गई थी, भुजाओं की, उन्हें हमने जोड़ द बच्चो आप ये अभ्यास घर में करके देखिएगा ये सभी आपके पाठी पुस्तक में दिये गए हैं तो बच्चो अभी हमने त्रिभुज के परिमाप पे काम किया तो उसका परिमाप हमने कैसे निकाला बच्चो उसकी जो भुजा की लंबाईयां दी गई थी उन्हें हम जोड़ देते थे तो बच्चो इस प्रकार से हम एक परिभासा बना सकते हैं कि त्रिभुज का परिमाप बराबर त्रिभुज के तीनों भुजाओं की लंबाईयों का योग तो यहां पे आपको एक परिभासा भी दिखाई दे रहा है अब बच्चो हम दूसरी आकृती प परिचित ही है आयत जिसके आमने सामने की भुजा बराबर होती है और सभी कोनों का मान नब्बे अंस होता है यहां पे आप देखिए एक आयत दिखाई दे रही है परन्तु इसमें हमने चारो भुजाओं की लंबाई नहीं दिया है हमने उपर की लंबाई दी और हमने पर होती है तो जो लंबाई उपर है वही लंबाई तो नीचे भी होगी अर्थात उपर अगर 5 सेंटीमीटर है तो नीचे की लंबाई भी कितना होगा बच्चो 5 सेंटीमीटर और अगर चोड़ाई 4 सेंटीमीटर है तो इधर की भी चोड़ाई कितनी होगी बच्चो 4 सेंटी तो देखिए हमने फिर से क्या किया बच्चो सबी भुजाओं की लंबाईयों को जोड़ दिया पांच सेंटिमीटर धन चार सेंटिमीटर धन पांच सेंटिमीटर धन चार सेंटिमीटर कितना हैगा बच्चो 18 सेंटिमीटर तो इस आयत का परिमाप 18 सेंटिमीटर होगा इसी प्रकार बच्चो अभ्यास के रुप में आपको दो और आयत दिखाई दे रहे हैं हमने इसका भी परिमाप ग्यात किया तो आप देखें बाजू में हमने इनकी भुजाओं का योगफल किया है जैसे पहला आयत में लंबाई चार सेंटिमीटर है और चोडाई दो सेंटिमीटर है तो हमने इनके चारो भुजाओं को जोड लिया, 4 सेंटीमीटर धन 2 सेंटीमीटर धन 4 सेंटीमीटर धन 2 सेंटीमीटर, कितना हो गया बच्चों? 12 सेंटीमीटर, इसी प्रकार से आप भी नीचे जो आयत दी गई है उसका परिमाप ग्यात कीजिये, अब बच्चों हमने देखा कि आयत निकालने में हमें सिर्फ लंबाई और चौड़ाई दी गई थी, पंतु भुजाएं तो चार थी, तो हम जब आयत का परिमाप ग्यात करते हैं, तो देखिए हम उसका सुत्र कैसे बना सकते हैं, तो बच्चों, आयत में कुल कितनी भुजा थी? चार, जिसमें दो लंबाई थी और दो चौड़ाई, तो हम लिख सकते हैं कि आयत का परिमाप बराबर लंबाई धन चौड़ाई, धन लंबाई धन चौड़ाई, अब हमने लंबाई लंबाई को एक तरफ कर दिया, चौड लंबाई कितने बाई आ रहा है बच्चों? दो बाई, और चौड़ाई भी कितने बाई आ रहा है? दो बाई, तो हम लिख सकते हैं लंबाई धन चौड़ाई दो बाई, या हम लिख सकते हैं दो गुनित लंबाई धन दो गुनित चौड़ाई, क्योंकि बार बार जोडने क को हम गुना से ग्याद करते हैं तो हमारा जो सुत्र है वो क्या बन सकता है बच्चो कि आयत का परिमा बराबर दो गुनित लंबाई धन दो गुनित चोड़ाई अब आईए बच्चो अगले आकृति में इसका नाम है वर्ग वर्ग तो आपको पता ही बच्चो चारू भुज बच्चो हम वर्ग का परिमाप ग्याद करेंगे तो आपको एक वर्ग दिखाई दे रहा है जिसकी भुजा चार सेंटीमीटर है तो बच्चो आपको ऊपर की लंबाई दी गई है बाकी की लंबाई दी नहीं गई है परन्तु सभी भुजाओं की लंबाई तो एक समान है अ चोड़ दीजे, 4 cm, धन 4 cm, धन 4 cm, धन 4 cm, कितने हो जाएंगे बच्चो, 16 cm, तो दिये गए वर्ग का परिमाप कितना होगा बच्चो, 16 cm, बच्चो इसी प्रकार कुछ वर्ग आपके पुस्तक में दिये गए हैं, आप उसका अभ्यास किजिएगा, अब हम इसका भी सुत्र ब वर्ग का परिमाप बराबर, अब सभी भुजा की लंबायों को हम जोड रहे हैं, तो भुजा, धन, भुजा, धन, भुजा, धन, भुजा, धन, भुजा, बच्चो भुजा कितनी बार आ रहा है? चार बार, तो हम बोल सकते हैं कि भुजा का चार बार योग, और बार बार तो हम बोल सकते हैं चार गुनित भुजा, तो अब हमारा एक सुत्र तयार हो गया बच्चो कि वर्ग का परिमाप बराबर चार गुनित भुजा, अब भुजा का मान रखके हम बड़े असानी से वर्ग का परिमाप गयात कर सकते हैं, अब बच्चो हम कुछ इबारती प्रश् को हल करके देखते हैं जो आपके पाठी पुस्तक में दी गई है तो उसमें से हमने पहला प्रश्न लिया है जैसे एक आयताकार मैदान की लंबाई 200 मीटर है और चौडाई तो बताओ मैदान का एक चेकर लगाने में राजू को कितने मीटर दोड़ना पड़ेगा अब राजू उस आयताकार मैदान के चारो ओर दोड़ना है बच्चो अर्थात वहाँ उस आयताकार मैदान के परिमाप पे दोड़ना है तो जो आयताकार मैदान का परिमाप होगा उत नहीं राजु को दोड़ना पड़ेगा, तो हम इस आयताकार मैदान का क्या निकाल लेते हैं बच्छो परिमाब, अब हमें पता ही है बच्छो, कि आयत का परिमाब बराबर दोगुनित लंबाई, धन दोगुनित चोड़ाई, इस आयताकार मैदान की लंबाई कितनी थी बच्चो, दो सो मीटर, और चोडाई कितनी थी बच्चो, देर सो मीटर, अर्थात एक सो पचास मीटर, तो हमने इनके मान को इस सुत्र में रख दिया, तो कितना आएगा बच्चो, दो गुनित दो सो मीटर, धन दो गुनित, एक सो तो 400 मीटर धन 300 मीटर कितने हो जाएंगे बच्चो 700 मीटर अर्थात राजु को उस आयताकार मैदान का एक चक्कर लगाने के लिए 700 मीटर दोड़ना पड़ेगा इसी प्रकार बच्चो और भी इबारती प्रश्न आपके पाठिपुस्तक में दिये गए हैं आप उन्हें इसी प्रकार से हल करके देखिए अब बच्चो हम जो सुत्र बनाये थे आयत का और वर्ग का अब हम देखते हैं कि उस सुत्र की मदद से कैसे असानी से हम त्रिभुज का आयत का या वर्ग का परिमाप निकाल सकते हैं तो अभ्यास के लिए हम सबसे पहले लेते हैं का योग तो यहाँ पे देखे बच्चो आपको अभ्यास में त्रिभुज के तीनों भुजाओं की लंबाई दी गई हैं तो आप उसका परिमाप ग्याद करके देखिए तो उधारण के लिए हम पहला जो प्रश्ण हैं उसको हल करके देखते हैं तो बच्चो पहले प्रश्ण में आप देखिए कि त्रिभुज के भुजाओं की लंबाई दी गई हैं किती दी गई है बच्चो 6 cm, 8 cm और 10 cm आप सुत्र क्या है बच्चो त्रिभुज का परिमाप बराबर 3 भुजाओं की लंबाई तो आप इन 3 को जोड़ दीजे बच्चो 6 cm धन 8 cm धन 10 cm तो कितना हो जाएगा बच्चो 24 cm तो त्रिभुज का परिमाप 24 cm होगा इसी प्रकार नीचे जो दो प्रश्ण आपको और दीख रहे हैं आप उन्हें भी हल करके देखिए इसी प्रकार हम लोग बच्चो ग्याद करते हैं आयत का परिमाप तो आयत का परिमाप कितना होता है बच्चो दोगुनित लंबाई तन दोगुनित चोड़ाई यहां देखिए अभ्यास में आपको लंबाई और चोड़ाई दी गई है आप उस सुत्र में लंबाई और चो परिमाप बराबर चार गुनेत भुजा तो ये देखिए अभ्यास के रुप में बच्चो आपको वर्ग क्या भुजा की लंबाई दी गई है तो आप सुत्र में भुजा के इस्थान पर उसकी लंबाई रख दीजिए जैसे की पहला प्रश्ण 8 मीटर भुजा का एक वर्ग है तो उसका परिमाप कितना होगा बच्चो तो वर्ग का परिमाप बराबर 4 गुनेत भुजा भुजा के इस्थान पर आप रख दीजिए 8 मीटर तो 4 गुनेत 8 कितना होता है बच्चो 32 तो वर्ग का परिमाप कितना हो जाएगा बच्चो 32 मीटर इसी प्रकार से बच्चो और भी जो प्रश्ण नीचे दिये गए हैं आप उनको हल करके देखे आपको उस आकरिती का परिमाब ज्यात हो जाएगा बच्चो इसी प्रकार आप अभ्यास करके देखे अब हम मिलते हैं गणित की अगली कर्चा में गणित की कुछ नई अवधारनाओं के साथ तब तक के लिए नासकार